दोस्तो बारिश को बांधो उसकी भाफ बनाओ पानी की भाफ बनाओ तो गैस बनती है जिसमें इंजिन चलते हैं एनर्जी मिलती है वैसे ही अगर नदी नालियों को आप बांधो और उनको एक साथ बांध के चलाओ तो बिजली बनती है बिल्कुल उसी तरीके से जिन्दगी में भी अगर आप जिन्दगी के अपने सारे विचारों को बांधो और जिन्दगी में एक फोकस बनाओ तो आपकी जिन्दगी में आपको डेस्टिनी जरूर मिलती है फोकस, जिन्दगी में फोकस करेंगे तो ही अपनी डेस्टिनेशन पर पाएंगे लेकिन बचे क्या करते हैं? एक गोल तो बना लेते हैं लेकिन उसकी तरफ नजर नहीं रखते यहाँ वहाँ देखते हैं और अपना रस्ता जो है वो भटक जाते हैं तो कोशिश यह कीजे कि नजरें आपकी डेस्टिनेशन पर रहें तो आपको आगे बढ़ने से कोई नहीं रोख सकता